Welcome all of you. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। आपने अक्सर देखा है कि घर के सभी लोगों की पसंद एक जैसी नहीं होती है, चाहे वो टीवी देखना हो, कोई काम करना हो या फिर खाने में। इस वीडियो में हम फोर्थ क्लास की ईवीएस की बुक लुकिंग राउंड या आसपास के lesson number 22 The World in My House या दुनिया मेरे घर में के पार्ट वन के माध्यम से ये जानकारी प्राप्त करेंगे कि लोगों की पसंद अलग-अलग क्यों होती है। ये जानकारी प्राप्त करने के लिए ईवीएस की बुक का पेज नंबर 179 ओपन करें या फिर इसे आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। Once again everybody in Marita's family is quarreling over watching the TV just like they do every day. रोज की तरह आज फिर मैरिटा के घर में बहस शुरू हो गई कि टीवी पर कौन सा प्रोग्राम देखें। Marita's brother wants to watch a cricket match while little Susan is eager to watch her favorite program of songs. Marita का भाई क्रिकेट मैच देखना चाहता है, जबकि छोटी सुसन अपने पसंदीदा गाने का programme. Mummy and aunty are good friends but their favourite TV programs are different. Mummy और आंटी वैसे तो गहरे दोस्त हैं, पर उनकी पसंद अलग-अलग है। Mummy likes to watch the news while aunty enjoys a TV serial. Mummy समाचार देखना चाहती हैं, जबकि आंटी एक serial. Marita wants to watch cartoons and daddy enjoys the football match. Marita cartoon देखना चाहती है और डैडी को फुटबॉल मैच देखना है। He says that he can watch TV only in the evening. Finally everyone had to watch the football match. Marita cartoon देखना चाहती है और डैडी को फुटबॉल मैच देखना है। डैडी कहते हैं कि वे बस शाम को ही टीवी देख पाते हैं। आखिर सबको फुटबॉल मैच ही देखना पड़ा। In your home too do people quarrel over fans, TV, newspapers, chairs or anything else? क्या तुम्हारे घर में भी पंखा, टीवी, समाचार पत्र, कुर्सी या किसी और चीज़ को लेकर झगड़े होते हैं? तो आप यहाँ अपना एक्सपीरियंस शेयर करें कि आपके घर में भी ऐसा होता है या नहीं। In your home who settles such quarrels? तुम्हारे घर के ऐसे झगड़े कौन सुलझाता है? आपके मम्मी, पापा या फिर दादा दादी, कौन सुलझाता है? आप बताएं। Talk about an interesting incident at home when there was a quarrel over such things. अपने घर के ऐसे झगड़ों के बारे में कोई मज़ेदार किस्सा सुनाओ। Have you ever seen people quarrelling over something elsewhere? What? क्या तुमने कहीं और एक ही चीज़ के लिए लोगों को आपस में झगड़ते देखा है? किस बात पर? एक ही चीज़ के लिए लोगों में बहुत सारे झगड़े होते रहते हैं, तो आपने ज़रूर ऐसे कोई झगड़ा देखा होगा। Why the difference? अलग क्यों? It is seven o'clock in the evening. शाम के सात बजे हैं। Pratibha is hurrying home from her friend's house. Pratibha अपनी सहेली के घर से भागी भागी अपने घर जा रही है। Her brothers Sandeep and Sanjay are busy playing around the corner with their friends. They are in no hurry to go home even if they are late, nobody will scold them. नुक्कड़ पर उसके भाई संदीप और संजय दोस्तों के साथ खेलने में लगे हैं। उन्हें घर पहुंचने की कोई जल्दी नहीं है। उन्हें देर से घर पहुंचने पर कोई नहीं टोकता। Pratibha thinks that this is not fair. Why should there be one rule for her and another for her brothers? What what can she do? Pratibha को यह बात ठीक नहीं लगती। उसके लिए एक नियम और उसके भाइयों के लिए दूसरा, पर वो क्या करे? सोचें आप, क्या ऐसा होना चाहिए? क्या लड़कों के लिए और लड़कियों के लिए एक जैसे ही नियम होने चाहिए या नहीं?
Does this kind of thing happen in your house or in any of your friends house? What do you think about this? क्या तुम्हारे या किसी दोस्त के परिवार में ऐसी बातें होती हैं? तुम इस बारे में क्या सोचते हो? यदि आपने ऐसी बातें होती देखी हैं तो आप इस बारे में क्या सोचते हो, बताएं। क्या ऐसा होना चाहिए? क्या ये गलत है या ठीक? Do you think that there should be different rules for girls and boys, women and men? क्या लड़का लड़की और आदमी औरत के लिए अलग अलग नियम होने चाहिए? आपको क्या लगता है कि मेल और फीमेल या गर्ल्स और बॉयज़ के लिए अलग अलग रूल्स होने चाहिए या फिर नहीं? क्या गर्ल्स को भी बॉयज़ की तरह ही आज़ादी नहीं मिलनी चाहिए? क्या हमें गर्ल्स या वुमेन की भावनाओं को नहीं समझना चाहिए? आप जब ऐसे प्रश्नों के बारे में विचार करेंगे या सोचेंगे तो आपको लगेगा कि लड़कियों को भी आज़ादी मिलनी चाहिए और लड़कों और लड़कियों के लिए एक जैसे ही रूल होने चाहिए। Think what would happen if girls had to follow rules made for boys and boys had to follow rules made for girls. सोचो, अगर लड़कियों के लिए बनाए गए नियम लड़कों पर और लड़कों के लिए बनाए गए नियम लड़कियों पर लागू हों तो क्या होगा? यदि लड़कों पर लड़कियों के रूल्स को, यदि लड़कियों पर लड़कों के नियम लागू किए जाएं तो उन्हें अच्छा लगेगा, वो भी लड़कों की तरह लेट घर आ सकती हैं, पर लड़कों को बुरा लगेगा क्योंकि वो घर लेट नहीं आ पाएंगे। यदि लड़कियां घर से ज़्यादा देर बाहर रहेंगी तो उन्हें माता पिता का साथ कम मिलेगा और बहुत सारी बातें सीखने से वंचित रह जाएंगी। दूसरी ओर लड़कों को घर पर रहने से अपने पेरेंट्स का साथ मिलेगा और वो घर की बहुत सारी बातें सीख पाएंगे। तो इससे ये कंक्लूज़न निकलता है कि लड़के और लड़कियों को इक्वल राइट्स होने चाहिए। हमने अभी तक जाना कि घरों में पंखा, टीवी, समाचार पत्र, कुर्सी या फिर बहुत सारी चीज़ों के लिए आपस में झगड़े होते रहते हैं क्योंकि घर के मेंबर्स की पसंद अलग अलग है। ये झगड़े पसंद अलग अलग होने के कारण होते हैं।
घर के बड़े लोग इन झगड़ों को सुलझाते हैं। हमने यह भी जाना कि यदि लड़की घर देर से पहुंचती है तो उसे डांट पड़ती है या टोका जाता है। लड़कों को घर देर पर पहुंचने से रोक टोक नहीं होती है। हमें ये विचार करना ज़रूरी है कि लड़के और लड़कियों को इक्वल राइट्स मिलें। इस पार्ट में इतना ही। आगे की बातें अगले पार्ट में जानेंगे। आपने वीडियो को ध्यान से देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।